हेलो एवरीवन, तो आज की वीडियो में आप लोगों को बताऊंगा मैं किस तरीके से आप लोग bios अपडेट कर सकते हैं अपने Asus A320 motherboard के। तो आप लोग इस तरीके से सर्च कर लीजिएगा गूगल क्रोम पे Asus A320 motherboard latest BIOS driver। तो इस तरीके से आप लोग लिखेंगे तो उसके बाद आप लोगों को गाइस सर्च कर लेना है। इसका लिंक आप लोग को डिस्क्रिप्शन पे भी मिल जाएगा, पर अगर आप लोग को डिस्क्रिप्शन पे आउटडेटेड bios मिलता है तो आप लोग सर्च कर सकते हैं गूगल क्रोम पे। तो आप लोग को फर्स्ट वाले लिंक पे कर जाना जहाँ पे bios एंड फर्मवेयर लिखा हुआ है, तो Asus A320 के। तो आप लोग को इसी वेबसाइट पे आप लोग को सभी के सभी ड्राइवर्स मिल जाएंगे, सभी के सभी ड्राइवर्स मिल जाएंगे। इस वीडियो का आप लोग ध्यान से पूरा देखिएगा, क्योंकि अगर आप लोगों के bios में थोड़ी सी भी दिक्कत आ गई गाइस और थोड़ा सा भी प्रॉब्लम आ गया तो आप लोगों का bios बिल्कुल किसी काम का नहीं रहेगा motherboard. तो गाइस आप लोग बिल्कुल ध्यान से वीडियो देख लीजिएगा। तो मैंने पहले से डाउनलोड किया हुआ है, तो आप लोगों को सबसे ऊपर वाला लेटेस्ट होता है गाइस, तो यहाँ पे लेटेस्ट डाउनलोड कर लेना जो यहाँ पे दिख रहा है 2021 11 5 का। तो मैंने डाउनलोड करा है, तो यूएसबी में आप लोग को इस तरीके से ये फाइल आप लोग को पेस्ट कर देनी है डाउनलोड करने के बाद। तो मैंने यहाँ पर पेस्ट कर दी यूएसबी में, इसलिए करिएगा गाइस ताकि आप लोगों को ढूंढने में दिक्कत ना हो। मैं ये इनको डिलीट कर देता हूँ, ये जो फालतू की फाइल्स पड़ी हुई है। तो इस तरीके से आप लोगों को ये एक एक्सटेंशन मिलेगा, तो इसको आप लोगों को यहाँ पर एक्सट्रैक्ट कर लेना है किसी भी जेड आर्चीवर से। तो यहाँ पर देख लीजिए मैं एक्सट्रैक्ट कर लेता हूँ फाइल को। तो इस तरीके से यहाँ पर दो फाइलें आ गई हैं। तो यहाँ पर आप लोगों का काम ख़त्म हो गया है। अब जो नेक्स्ट काम होगा आप लोगों को उसके लिए कंप्यूटर को रिस्टार्ट कर देना है। तो यहाँ पर हम लोग रिस्टार्ट कर लेते हैं। तो अब कैमरे से मैं वीडियो बना रहा हूँ तो आप लोगों को दिख रहा होगा यहाँ पर आप लोग को F2 को प्रेस करना है, कंटिन्यूसली दबाना है, फिर छोड़ना है, दबाना छोड़ना है। तो उस तरीके से आप लोग को bios ओपन हो जाते हैं। तो यहाँ पर एडवांस्ड मोड में जाने के लिए आप लोग को F7 पे क्लिक करना है। तो मैंने F7 पे क्लिक कर लिया है। उसके बाद गाइज आप लोग को मैं ध्यान से दिखा देता हूँ, तो आप लोगों को दिक्कत नहीं क्योंकि मेरे पास फ़ोन है तो इसलिए कोई थोड़ी सी बहुत दिक्कत आ जाती है। तो आप लोग को टूल्स पे चलाना है और सामने आप लोगों को दिख रहा होगा सबसे ऊपर पर Asus EZ Flash 3 पे चले जाना है आप लोग को, और वहाँ पर आप लोग को इस तरीके से ऑप्शन आ जाएगा। तो ऑप्शन आप लोग को दो ऑप्शन भी आ सकते हैं गाइज यहाँ पर, या तो सर्च फॉर ड्राइवर ऑनलाइन और दूसरा आप लोग को डिस्क में से। तो आप लोग को डिस्क में क्लिक करने के बाद आप लोग को इस तरह का ऑप्शन खुल जाएगा। तो यहाँ पर देख लीजिए मेरे सामने यहाँ पर आ रहा है दो चीज़, पहले ऊपर है, ऊपर वाली हमारी फाइल किसी काम की नहीं, नीचे वाली फाइल हमारी गाइस काम की है। तो नीचे वाली फाइल में आप लोग को Asus A320 लिख रहा होगा। तो यहाँ पर आप लोग को Asus में जूम करके दिखाता हूँ A320, और बाकी आगे आप लोग को सीरीज दिखा रहा होगा। तो गाइस इस पर आप लोग को क्लिक कर लेना है। देख लीजिए जैसे मैं क्लिक करता हूँ, दो बार क्लिक कर लेना, उसके बाद यस पे क्लिक कर लेना है, थोड़ी देर लोडिंग लगेगा। उसके बाद आप लोगों का कंप्यूटर रिबूट हो जाएगा। उसके बाद आप लोगों का tmp2.0 भी इनेबल हो जाएगा और आप लोग windows 11 इंस्टॉल कर सकते हैं और बाकी सारी की सारी आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी।